दोस्तों, अगर आप Dream 11 app को यूज़ करना चाहते हैं, यहाँ पर आप टीम बनाकर पैसे कमाना चाहते हैं और किसी भी मैच को ज्वाइन करना चाहते हैं और उसके लिए आपको अपने पास से पैसे यहाँ पर ऐड करने होते हैं। और जब आप पैसे अपने पास से यहाँ पर ऐड कर रहे हैं तो आपके सामने ये वाला इंटरफेस यहाँ पर शो हो रहा है। तो आप इस प्रॉब्लम को यहाँ पर किस तरह से सॉल्व करेंगे, इस वीडियो में मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो अगर आप चाहते हैं Dream 11 app को यूज़ करना और इस प्रॉब्लम को सॉल्व करना, तो आप वीडियो को कंप्लीट देखें, स्किप बिल्कुल भी ना करें। और इसी वीडियो में आपको जानकारी मिलने वाली है ऐसे कौन-कौन से स्टेट है जहां पर Dream 11 बैन है, जहां पर आप Dream 11 को यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपने अभी तक हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को जरूर दबाएं। और अगर आपने teligram को ज्वाइन नहीं कराया तो teligram ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां पर आपको Dream 11 से रिलेटेड पोस्ट देखने को मिलने वाली है, तो teligram को ज्वाइन करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो अब चलिए चलते हैं अपने मोबाइल फोन की स्क्रीन पर। तो दोस्तों, अगर आप चाहते हैं Dream 11 में Location Problem को सॉल्व करना, तो आप पहले इस वीडियो को कंप्लीट देखें, स्किप बिल्कुल भी ना करें। तो अगर आप स्क्रीन पर देखेंगे, मैंने अपने मोबाइल फ़ोन में Dream 11 app को ओपन कर कर रखा है और मैं इस ऐप में अपने पास से यहाँ पर पैसे ऐड कर रहा था और यहाँ पर हमारे सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर शो हो रहा है। और अगर आपके सामने भी यही इंटरफेस यहाँ पर शो हो रहा है तो आप इस प्रॉब्लम को किस तरह से सॉल्व करेंगे, ये जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर कुछ जानकारी देना चाहता हूँ, जैसे कि Dream 11 app आप कौन-कौन से स्टेट में यूज़ नहीं कर पाएंगे। अगर आप उन स्टेट से आते हैं तो आपके सामने यही प्रॉब्लम आएगी, फिर आप Dream 11 को यहाँ पर यूज़ नहीं कर पाएंगे क्योंकि इन स्टेट में Dream 11 पूरी तरह से बैन है। जैसे कि दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है आसाम। अगर आप आसाम से हैं तो आप Dream 11 को यूज़ यहाँ पर नहीं कर पाएंगे। अगर आप नागालैंड से है, ओडिशा से है, तेलंगाना से है, आंध्र प्रदेश से है, तो आप यहाँ पर Dream 11 को यूज़ नहीं कर पाएंगे। इन स्टेट में Dream 11 पूरी तरह से बैन है। तो अब बात कर लेते हैं दोस्तों, अगर हम इन स्टेट से नहीं आते हैं और फिर भी हमारे सामने यही प्रॉब्लम शो हो रही है तो इस प्रॉब्लम को किस तरह से सोल्व करेंगे, अब इस बारे में बात कर लेते हैं। तो पहले तो आपको ये ऐप अपने मोबाइल फ़ोन में ओपन करना है। ऐप ओपन करने के बाद आप वॉलेट वाला आइकन पे क्लिक करेंगे और एड कैश पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद अगर आपके सामने परमिशन अलाउ का ऑप्शन आ जाता है तो आप डायरेक्ट अलाउ कर सकते हैं और प्रॉब्लम यहाँ पर आपकी ये सॉल्व हो जाएगी। और अगर आपकी ये प्रॉब्लम फिर भी सॉल्व नहीं होती है तो आपको पहले ये ऐप अपने मोबाइल फ़ोन से अनइंस्टॉल करना है, उसके बाद आपको इस ऐप को इंस्टॉल करना है, फिर से आपको इस ऐप में लॉगिन करना है। लॉगिन करने के बाद आप ऐप ओपन करेंगे और फिर से वॉलेट वाला आइकन पे क्लिक करेंगे, फिर आपसे परमिशन मांगेगा तो परमिशन आपको अलाउ कर देनी है। अगर आपकी ये प्रॉब्लम इस तरह से भी सॉल्व यहाँ पर नहीं होती है तो उसके लिए आपको सिंपल यहाँ से पूरी तरह बैक आना है और सेटिंग पे आपको अपने मोबाइल फ़ोन की आ जाना है। उसके बाद स्क्रॉल डाउन कर नीचे आएंगे, यहाँ पर आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा ऐप्स का। ये ऑप्शन सभी मोबाइल फ़ोन में होता है, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। इस पर क्लिक करने के बाद ऊपर आपके सामने ऑप्शन आएगा ऐप मैनेजमेंट का, यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे और यहाँ पर आप सर्च करेंगे Dream 11। अपने Dream 11 को आप यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन कर नीचे आना है, परमिशन पे क्लिक करना है, यहाँ पर आपको नीचे आ जाना है।
यहाँ पर लिखा हुआ है लोकेशन, लोकेशन पे आप क्लिक कर देंगे और यहाँ लिखा हुआ है अलाउ, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है और Dream 11 की परमिशन यहाँ पर अलाउ हो जाएगी। तो यहाँ से अब हम बैक आएंगे। यहाँ से बैक आने के बाद आप स्क्रीन पर देख सकते हैं लोकेशन की परमिशन हमारी अलाउ हो गई है। अब हमें नीचे आना है। यहाँ पर लिखा हुआ है स्टोरेज, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पर क्लिक करने के बाद इसे भी आप यहाँ पर अलाउ कर देंगे इस तरह से। अलाउ करने के बाद आप यहाँ से बैक आएंगे। यहाँ से बैक आने के बाद आपको अब यहाँ से बिल्कुल बैक आ जाना है और नीचे आपको आना है। यहाँ पर लिखा हुआ है स्टोरेज यूज़, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और क्लियर कैश पे आपको क्लिक करना है इस तरह से। और अब आपको यहाँ से बिल्कुल बैक आ जाना है। यहाँ से बैक आने के बाद दोस्तों अब आपको अपने मोबाइल फ़ोन में फिर से Dream 11 app को ओपन कर लेना है। तो मैं यहाँ से इसे ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद आप हम यहाँ से एक बार बैक करते हैं और वॉलेट वाला आइकन पे क्लिक करते हैं और अब एड केस पे क्लिक करते हैं। एड केस पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं आप स्क्रीन पर ये प्रॉब्लम हमारी यहाँ पर सॉल्व हो गई है। अब हम इस ऐप पे अपने पास से पैसे ऐड कर सकते हैं। पैसे ऐड करने के लिए आपको अपना अमाउंट एंटर कर देना है और सिंपली ऐड पे क्लिक करना है। ऐड पे क्लिक करने के बाद आपके सामने पेमेंट ऑप्शन यहाँ पर शो हो जाएंगे, जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं। फिर आप यहाँ से किसी भी पेमेंट ऑप्शन को सिलेक्ट कर यहाँ से अपने पास से पैसे ऐड कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरह से आप Dream 11 की लोकेशन प्रॉब्लम सॉल्व कर सकते हैं, जैसे कि मैंने आपको इस वीडियो में जानकारी दी है। अगर आपको ये वीडियो थोड़ी बहुत ही पसंद आई तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूले। तो अब चलिए मिलते हैं फिर आपसे नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद।